नमस्कार दोस्तों, आप सभी का फिर से एक बार स्वागत है हमारे प्यारे सेशन vocab एक्सप्रेस में, जहां पर आप बनते हो vocabulary एस, यानी कि धुरंधर ऑफ vocabulary. मैं आदित्य तिवारी, आपकी नजरों में आदित्य भैया, आप सभी का बहुत बहुत स्वागत करता हूं इस सेशन में। Let's begin the session. आज हम बहुत ही प्यारी चीज करने वाले हैं इस सेशन में, जिसका नाम होने वाला है कंफ्यूजिंग वर्ड्स। यानी कि इस सेशन में हम सारे कंफ्यूजिंग वर्ड्स देखेंगे, सारे नहीं, इस दुनिया में जितने उतने नहीं, लेकिन कई सारे जो आप रोज यूज करते हो या और ऐसे वर्ड्स जो आप नहीं जानते हो लेकिन वो कंफ्यूजिंग है, एक जैसे सुनाई देते हैं या कुछ ना कुछ ऐसा है जो उनको कंफ्यूजिंग बना देता है। आज उस कंफ्यूजन को दूर करेंगे। So let's get started. देखिए, हमारे पास पहला वर्ड है टिटिलेट और फिर एक वर्ड है टिटीवेट। दोनों सुनने में एक जैसे है ना, टिटिलेट टिटीवेट। तो दोनों में अंतर क्या है बेटा? जो टिटिलेट है उसका मतलब क्या होता है? टिटिलेट का मतलब होता है to arouse something somebody sexually. ये एसबी का मतलब क्या है? समबडी है। जब आप किसी को सेक्सुअली अराउज करने की कोशिश करते हैं तो उसे हम टिटिलेट बोलते हैं। दूसरा वर्ड है टिटीवेट, जो सुनने में एक जैसा है, उसे हम बोलेंगे to reduce effect of something. जब आप किसी चीज का इफेक्ट कम करने की कोशिश करते हो, पैसिफाई करने की कोशिश करते हो, उसे हम टिटीवेट बोलते हैं। I think आपको बात समझ में आई होगी टिटिलेट और टिटीवेट की। ठीक है, चलो आगे देखते हैं। अगला वर्ड है हमारे पास मिलिटेट और मिटिगेट। अब ये भी जैसे वो सुनाई दे रहे थे वैसे ये भी सुनाई दे रहे हैं। मिलिटेट का मतलब होता है to work against any entity, यानी कि अगर आप किसी एक मुहिम को छेड़ करके बैठे हो या किसी देश के खिलाफ या किसी जाति के खिलाफ, किसी भी चीज के खिलाफ अगर आप क्या कर रहे हो, वॉर कर रहे हो अगेंस्ट, है ना, टू वर्क अगेंस्ट, तो उसको क्या बोलते हैं? मिलिटेट बोलते हैं, नहीं है? मिलिट्री बनाई है मिलिटेट करने के लिए, है ना। मिलिटेट करते हैं हम लोग, किसी चीज के खिलाफ लड़ते हैं, आतंकवाद के खिलाफ लड़ते हैं, अपने दुश्मनों के खिलाफ लड़ते हैं। आपको भी लड़ना है अपने डिस्ट्रैक्शन से, अपनी कमजोरियों से, तो आप लोगों को भी क्या करना पड़ेगा? मिल, मिल, मिलिटेट करना पड़ेगा, है ना। चलिए, तो मिलिटेट आपको समझ में आ गया। उसके बाद मिटिगेट। मिटिगेट का मतलब क्या होता है बेटा? मिटिगेट का मतलब भी होता है to reduce the effect of something. तो यहां पर मिटिगेट और यहां पर टिटिवेट एक दूसरे के क्या है बेटा? सिनोनिम है। कौन कौन एक दूसरे का सिनोनिम हो गया यहां पर? दो वर्ड जो आपको यहां पर दिखाई दे रहे हैं, एक तो टिटिवेट और दूसरा मिटिगेट। टिटिवेट और मिटिगेट दोनों एक दूसरे के क्या है भाई साहब? सिनोनिम है। बात समझ में आ गई? बढ़ते हैं आगे। अगला वर्ड है एडॉप्ट, अडाप्ट और एडेप्ट। ये तीन वर्ड आपने कई बार सुने हैं लेकिन कंफ्यूज हो जाते हो, है ना। क्या क्या पढ़ रखा है भाई साहब? एडॉप्ट पढ़ा है, अडाप्ट पढ़ा है और अडेप्ट पढ़ा है। तो एडॉप्ट का मतलब होता है गोद लेना। जब आप किसी बच्चे को गोद लेते हैं, मान लीजिए कई ऐसे परिवार होते हैं जहां पर वो संतान पैदा नहीं कर पाते या कुछ कर भी पाते हैं लेकिन वो भग-, अ, समाज का भला करना चाहते हैं, अनाथ बच्चों का भला करना चाहते हैं, तो गोद ले लेते हैं। तो they adopted the baby, they adopted the baby, यानी कि उन्होंने बच्चे को गोद लिया, ठीक है ना। इसके बाद देखते हैं <coughs> अगला वर्ड है अडाप्ट। अडाप्ट का मतलब होता है जब आप सिचुएशन के हिसाब से ढल जाते हो ना, अनुकूल हो जाते हो, तो उसे हम एडेप्ट बोलते हैं। क्या बोलते हैं? अडाप्ट। उसे हम क्या बोलते हैं? अडाप्ट बोलते हैं। अडॉप्ट, अडाप्ट और एडेप्ट का मतलब क्या होता है? एडेप्ट का मतलब होता है बेटा स्किल्ड। कई सारे मतलब हैं, स्किल्ड, उसी का सिनोनिम हो जाता है बेटा डेक्स्ट्रस, जिससे आपको मैंने कल वर्ड पढ़ाया था एम्बीडेक्स्ट्रस। एम्बी यानी बोथ, दोनों हाथों से, एम्बी यानी बोथ और डेक्स्ट्रस यानी कि कुशल होना। तो एम्बीडेक्स्ट्रस एक ऐसा बन जाए तो अपने दोनों हाथों से कुशल है। मान लो मैं इससे भी लिख लूं, राइट से भी लिख लूं, तो मैं एम्बीडेक्स्ट्रस हुआ। और वर्ड क्या है हमारे पास? डेफ्ट। डेफ्ट का मतलब भी होता है कुशल, और एड्रॉइट, एड्रॉइट का मतलब भी क्या होता है बेटा? कुशल होता है। ये चारों वर्ड याद रखना, adept, skilled, dexterous, deft and adroit. Skilled आपको पहले से पता था, डेक्स्ट्रस, डेफ्ट एंड एड्रॉइट भी स्किल्ड के लिए यूज किए जाते हैं। तीनों वर्ड आगे, अडॉप्ट, अडॉप्ट और एडेप्ट। नेक्स्ट वर्ड है आपके पास साइट, साइट और साइट। इसमें तो थोड़ा सा भी अंतर नहीं है, बस स्पेलिंग का अंतर है, साइट, साइट और साइट। तो ये जो एस I T E होता है ना साइट, तो इसको हम क्या बोलते हैं बेटा? एस I T E को, एस I T E को हम बोलते हैं लोकेशन। एस I T E क्या बोली जाती है बेटा? लोकेशन बोली जाती है। सी I T E क्या है? सी I T E को बोलते हैं टू गिव एग्जाम्पल, है ना। I am going to cite a very popular example in front of you, यानी कि मैं आप सभी को एग्जांपल देने जा रहा हूं एक बहुत ही पॉपुलर। तो साइट का मतलब होता है टू गिव एग्जांपल। और S I G S T sight का क्या मतलब है? S I G S T sight का मतलब बेटा नजारा, स्पेक्टेकल, जिसे एक और वर्ड बोला जा सकता है बेटा विस्टास। विस्टास का क्या मतलब होता है? विस्टास का मतलब होता है नजारा। विस्टास नहीं करो, केवल विस्टा कर लो। क्लास ट्वेल्थ में एक किताब चलती विस्टा, विस्टाज, है ना। तो भाई साहब विस्टा का मतलब क्या होता है? विस्टा का मतलब होता है नजारा। अब एक और वर्ड होता है स्पेक्टेकल से स्पेक्टेकल्स। स्पेक्टेकल्स क्या होता है बेटा? चश्मा। अब चूंकि चश्मे में देखो, आपने अगर कभी चश्मा देखा हो या पैंट देखा हो तो पैंट्स बोलते हैं, स्पेक्टेकल्स बोलते हैं, पेंटालून्स बोलते हैं, टोंग्स, चिमटे को टोंग्स बोलते हैं, सिजर, कैंची को सिजर्स बोलते हैं। क्यों बोलते हैं? क्योंकि इनमें दो फलक होते हैं। चश्मा आप ऐसे पहनते हो ना, क्योंकि इसमें दो फलक हैं, एक और दो। पैंट आप दोनों पैरों में पहनते हो, टोंग्स चिमटे में दो फलक होते हैं, कैंची, कैंची में भी दो फलक होते हैं। क्योंकि ये सिंगुलर नहीं है, इनमें दो दो फलक हैं, इसीलिए इनमें पहले से ही एस लगा हुआ है। सिजर्स, टोंग्स, पेंटालून्स, ट्राउजर्स, ब्राउजर्स, है ना, शॉर्ट्स, इन सभी में एस इसीलिए लगा है। ये रीजन नहीं पता था, और अगर नहीं पता था तो मुझे कमेंट में बताना कि ये वीडियो आपके लिए हेल्पफुल हुआ, क्योंकि आपको ये रीजन जानने को मिला। ठीक है, नेक्स्ट वर्ड कौन सा है आपके पास? एक्सेप्ट, एक्सपेक्ट और एक्सेप्ट। ये दोनों एक जैसे, एक्सेप्ट, एक्सपेक्ट और एक्सेप्ट। अब इन तीनों में क्या अंतर है? अंतर तो है, लेकिन इनके मतलब में अंतर है। तो भाई साहब एक्सेप्ट का मतलब क्या है? एक्सेप्ट का मतलब होता है कोई भी चीज अगर आप एक्सेप्ट कर लेते हो, अलाउ कर देते हो, मान लेते हो, तो उसे हम क्या बोलते हैं? एक्सेप्ट बोलते हैं। फिर आता है बेटा एक्सपेक्ट। हम सभी को एक दूसरे से क्या होती हैं? एक्सपेक्ट, आकांक्षाएं होती हैं। Expect, I was expecting that you would come, मैं आशा कर रहा था, मैं आकांक्षा कर रहा था कि तुम आओगे। तो एक्सपेक्टेशंस बोलते नहीं है, एक्सपेक्टेशंस ही सभी समस्याओं की जड़ है। जो लोग एक्सपेक्ट करते हैं वही सिर्फ दुख में रहते हैं, जो एक्सपेक्टेशंस ही नहीं करते। हमारे माता पिता हमसे एक्सपेक्टेशन करते हैं, सोसाइटी हमसे एक्सपेक्टेशन करती है, हमारे दोस्तों की एक्सपेक्टेशंस होती हैं, अगर गर्लफ्रेंड बॉयफ्रेंड है तो उनकी एक्सपेक्टेशंस होती हैं, अगर पति पत्नी है तो उन दोनों में एक दूसरे के प्रति एक्सपेक्टेशंस होती हैं। हम एक दूसरे से एक्सपेक्ट करते हैं। एक्सपेक्ट और एक्सपेक्टेशंस में क्या अंतर है बेटा? पार्ट्स ऑफ स्पीच का अंतर है। एक्सपेक्ट अपने आप में एक वर्ब है और एक्सपेक्टेशन नाउन है। जहां पर T I O N word में आ जाए वो सारे वर्ड नाउन होते हैं, कुछ एक्सेप्शंस को छोड़कर, ठीक है ना। अब एक्सेप्शन बोला मैंने, एक्सेप्शन एक नाउन है और एक्सेप्ट का मतलब है के सिवाय, है ना, किसी को छोड़कर, है ना, तुम्हें छोड़कर हर कोई आया था, तो everybody came in the party except you.
अगर मैं बोलूं कि तुम्हें छोड़कर पार्टी में हर कोई आया था तो तुम क्या बोलोगे? Everybody came in the party except you, यानी कि तुम्हारे सिवाय, बिसाइड you. Beside का मतलब होता है बगल में और बिसाइड्स का मतलब होता है के अलावा। मेरे बगल में ये पेन खड़ा है, मान लो खड़ा है, ठीक है ना, पेन बड़ा सा है, तो a pen is standing beside me, और मेरे अलावा यहां पर सौ लोग और हैं, तो there are hundred people except besides me, beside me, यानी कि मेरे अलावा सौ लोग और हैं, तो there are hundred people besides me, मुझे छोड़कर, और मेरे बगल में कोई है तो someone is standing beside me, ठीक है। इन दोनों में भी अंतर पता चल गया, बिसाइड्स और बिसाइड, ये तीनों आ गए, एक्सेप्ट, एक्सपेक्ट और एक्सेप्ट। इसको एक्सपेक्ट बोलोगे, क्या एक्सपेक्ट बोलो बेटा, गुटखा अगर मुंह में थूक दो, एक्सपेक्ट, एक्सपेक्ट, इसको एक्सेप्ट और इसको एक्सेप्ट, ठीक है। चलो नेक्स्ट वर्ड क्या है बेटा, ये तीनों सिंपल वर्ड्स हैं इसीलिए मैंने इनका मतलब नहीं लिखा आपके लिए। एक वर्ड है बेटा राइट, है ना, इस राइट का मतलब क्या होता है, ये दोनों होता है बेटा, ये एक नाउन भी होता है और ये एक वर्ब भी होता है। <clears throat> वैसे नाउन ही होता है लेकिन नाउन के दो मतलब निकल करके आते हैं। क्या क्या मतलब है, एक राइट का मतलब होता है बेटा दायां, है ना, राइट मुड़ो, है ना, दाएं जाओ, यानी कि टर्न राइट बोलते हैं ना, टर्न राइट। और एक होता है ह्यूमन राइट्स। अब बेटा इसको कंफ्यूज मत कर देना राइट से, राइट एक अलग वर्ड है और राइट्स अलग वर्ड है। R I G H T S, ये जो ह्यूमन राइट्स हैं, यानी कि इन राइट्स का मतलब क्या होता है बेटा, इन राइट्स का मतलब होता है अधिकार। इन राइट्स का क्या मतलब होता है, अधिकार। तो यहां पर जो एक कनेक्शन वाली लाइन मैंने लगा रखी है ना, तो ये कनेक्शन वाली लाइन है नहीं इन दोनों के बीच में, ये लाइन नहीं है, यानी ये कनेक्शन नहीं है, है ना। इसका मतलब सिर्फ और सिर्फ दाया होता है, और ये जो राइट्स है इसका मतलब क्या होता है, अधिकार होता है, ठीक है ना। राइट और राइट्स में अंतर समझ गए। अब ये राइट, ये राइट का क्या मतलब है, R O I T, riot का मतलब क्या होता है, दंगे <coughs> बोलते हैं ना भैया, दिल्ली रॉइट या फिर मूसलागंज रॉइट, ये सारे रॉइट हो गए। अब एक राइट है, ये एक वर्ब होती है बेटा, जिसका मतलब होता है लिखना, सिंपल है ये तो। नेक्स्ट बढ़ते हैं बेटा आगे। आगे है पेडल और पेडल, दोनों को सेम बोलते हैं, लेकिन ये एक नाउन है, ये एक वर्ब है, दोनों की स्पेलिंग में अंतर क्या है, यहाँ पर P E D A L है और यहां पर P E double D L E है। तो अंतर क्या है बेटा, ये पेडल जो है वो जो साइकिल का पेडल नहीं होता है वो वाला पेडल हो गया, तो नाउन हो गया। और ये जो पेडल है इसका मतलब क्या होता है, इसका मतलब होता है टू हॉक। अब हॉक करना क्या होता है बेटा, आपने सुबह देखा होगा फेरी वाला आता है, कौन फेरी वाला, जो पेपर दे जाता है, जो आपकी गली में सब्जी बेचता है, ये सब के सब क्या है, हॉकर्स हैं। तो टू हॉक यानी कि पेडल, ठीक है ना, बात समझ में आ गई। पेडलर का मतलब क्या होता है, विक्रेता, जो किसी चीज को बेचता है। अब वर्ड है आपके सामने गिल्ड, गिल्ड और गिल्ट। गिल्ट तो आप सभी को पता है, इसको बोलते हैं जब आप अपने अंदर क्या शर्मसार हो जाते हैं, शर्मसार के बोध को आप गिल्ट बोलते हैं, तो पता है सभी को। लेकिन गिल्ड और गिल्ड ये दोनों एक जैसे बोलने में है ना। ये वाला क्या है भाई साहब, गिल्ड, इस गिल्ड का G U A, G U I L D, यहां पर एल एक्स्ट्रा है केवल, बाकी ये सेम है, सॉरी जी you extra है, क्या एक्स्ट्रा है यहां पर, यू, तो इस यू के कारण इसका मतलब क्या हो जाता है, a group of same professionals. अगर यहां पर कई सारे टीचर्स खड़े हों तो ये गिल्ड ऑफ टीचर्स हुआ ना, क्योंकि हम सभी पढ़ाते हैं और ये गिल्ड हो गया, यानी कि एक ग्रुप जो एक ही प्रोफेशन में काम करने वालों का होता है उसको हम गिल्ड बोलते हैं। अब जी I L D का मतलब क्या है, to cover something with thin layer of gold. अगर आप किसी चीज को पतली सी सोने की परत से चढ़ा देते हो तो आप उसे जी I L D बोलते हो। और ध्यान रखना बेटा, जी I L D यानी कि to cover something with thin layer of gold and G U I L D यानी कि a group of same professionals. ठीक है, आगे बढ़ते हैं। अगला वर्ड हमारे पास है बेटा अल्टर, और क्या है अल्टर। ये बचपन से हम लोग पढ़ते आ रहे हैं पर तब भी काफी बार कंफ्यूजन हो जाता है। तो ए एल टी ई आर, यहां पर ई आर है और यहां पर ए आर है, तो जब ई आता है तो आप चेंज लाते हो। देखो यहां पर ई है, चेंज के लास्ट में भी ई है, ऐसे याद कर लेना, है ना। अल्टर यानी कि बदलाव, चेंज, और अल्टर ए एल टी ए आर इसका मतलब होता है टेबल ऑफ ऑफरिंग्स, जिसको आप पूजा की बेदी भी बोलते हो, जहां पर आप फूल माला रखते हो, पुष्प चढ़ाते हो भगवान को, दूध अर्पित करते हो, मिठाइयां अर्पित करते हो, भोग अर्पित करते हो, ठीक है ना। तो अल्टर का मतलब क्या हो गया, टेबल ऑफ ऑफरिंग, ऑफरिंग्स, और अल्टर ए एल टी ई आर, तो यहां पर ई आया हुआ है बीच में, तो यहां पर चेंज होगा इसका मतलब, ठीक है। बात समझ में आगे आगे देखते हैं। ये सिर्फ याद करने के लिए, यहाँ ई है यहाँ ई है, बाकी उसका कोई रिलेशन नहीं है। इसको नेमोनिक्स बोलते हैं, है ना। मेटल और मेटल, अब इसका क्या मतलब भाई, ये जो मेटल है एम ई टी ए एल, इसका मतलब तो सभी को पता है धातु होता है, सभी ने पढ़ रखी थोड़ी बहुत केमिस्ट्री तो। लेकिन जो M E double T L E metal है, इसका मतलब क्या होता है, इसका मतलब होता है पोटेंशियल, क्षमता, उसको हम क्या बोलते हैं, मेटल बोलते हैं। M E double T L E, उसे हम क्या बोल देते हैं बेटा, पोटेंशियल यानी कि क्षमता, ठीक है। चलो ये हमारे लास्ट वर्ड्स होने वाले हैं। अवॉइड, अवॉइड का मतलब हम सभी को पता है, जब आप किसी को क्या करते हो, दरकिनार करते हो, नहीं देखते हो, है ना, थोड़ा सा देखने से रिफ्यूज कर देते हो। टर्न अ ब्लाइंड आई, चलो इसी के साथ ये भी सीख लो, टर्न अ ब्लाइंड आई, ये एक ईडियम है, टर्न अ ब्लाइंड आई, जिसका मतलब क्या होता है, टू अवॉइड। किसी को अगर आप नजरअंदाज करते हो, नजरअंदाज, नजरों से अंदाज कर दिया मतलब नजरों से हटा दिया, to turn a blind eye, किसी की तरफ अंधे की तरीके देख लिया मतलब तुमने देखा ही नहीं, ऐसा बन जाना, ठीक है। नेक्स्ट वर्ड है अवॉइड। अवॉइड का मतलब क्या होता है बेटा, ओवल शेप, जो अंडाकार होता है ना, इसे बोलते हैं धरती कैसी, ओवल है, सर्कुलर नहीं है बेटा वो, है ना, वो कैसी है, ओवल है, अंडाकार है। और दो लास्ट वर्ड क्या है बेटा, ये भी ब्रीच है और ये भी ब्रीच है, दोनों में अंतर इतना है, यहां पर B R E A C H है और यहां पर B R double E C H है। तो ये B R E C H का मतलब क्या है, टू ब्रेक। अब ये ब्रीच यूज कब होता है, क्या आपने अगर कोई पेन तोड़ दिया, कोई पन्ना फाड़ दिया, कोई कुर्सी तोड़ दी तो ब्रीच यूज करोगे? नहीं, तब ब्रेक यूज करोगे। लेकिन ब्रीच यूज होता है अगर आप क्या करते हो, ब्रीच, ब्रीच द प्रॉमिस, ठीक है ना, अगर आप किसी को अपना प्रॉमिस तोड़ देते हो, है ना, किसी को दिया हुआ वादा तोड़ देते हो, अपनी बात से पीछे हट जाते हो, तो आप उस वादे से ब्रीच करते हो, ठीक है। लास्ट वर्ड क्या है, breech, B R double E C H, ये रियर पार्ट ऑफ गन होता है, है ना, गन का जो रियर पार्ट होता है उसको हम क्या बोलते हैं बेटा, उसको हम ब्रीच बोलते हैं, ठीक है। चलो अच्छा, और भी वर्ड्स हैं बेटा चार, ये क्या है, L A, L A, L A और एलॉय, ये तीनों तो बहुत ही ज्यादा सेम है, L A, L A, L I और एलॉय। इसको क्या बोलते हैं, एल ए, इसको एल ए, इसको अलाई, अलाई और इसको एलॉय, ठीक है ना। अब ये एल ए क्या है, जब छोटे बच्चे को तुम क्या करते हो, अले ले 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 शो जा सोनू एल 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 ऐसे रख के एल एल एल, तो एल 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 क्यों करते हो? वो रो रहा होता है उसको शांत करने के लिए, उसको पैसिफाई करने के लिए। तो एल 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 का मतलब क्या हो गया? टू अपीज। टू अपीज का मतलब क्या हो गया? किसी को शांत करना, पैसिफाई करना, ठीक है ना। आगे देखते हैं एल ए। एल ए का मतलब गलियां होती हैं जो पतली पतली, उनको आप एल ए बोलते हैं। फिर अलाई, अलाई का मतलब क्या होता है बेटा? पार्टनर होता है। क्या होता है अलाई का मतलब? पार्टनर। और अलायंस का मतलब क्या होता है? अलायंस का मतलब होता है पार्टनरशिप। अलायंस क्या हो जाती है? अलायंस भी नाउन है, अलाई भी नाउन है और अलायंस भी नाउन है, ये दोनों का दोनों नाउन है। अलाई मतलब पार्टनर, अलायंस यानी कि पार्टनरशिप, ठीक है ना, ट्रीटी जिसको आप बोल सकते हो। अलॉय का मतलब क्या होता है? अलॉय किसी भी मेटल का अलॉय होता है जिसको आप अयस्क बोलते हैं, ठीक है ना। चलो अब क्या वर्ड है? अबेट, अबेट, गैफ और गैफ। अब इनका मतलब समझते हैं। अबेट और अबेट, अबेट में ए टी ई आ रहा है, यहां पे ए बी ई टी आ रहा है। तो अबेट का मतलब होता है टू पैसिफाई, किसी को शांत करना। याद कैसे करोगे? अब एट, घर गए तुम भूखे, बहुत ज्यादा भूखे थे, मम्मी से बोला मम्मी भूख लगी है खाना दे दो। मम्मी कहती है ये लो खाना खाओ। और जब तुम खाना खा लेते हो फिर मम्मी कहती है अब तुमने खा लिया ना, अब शांत हो जाओ। तो अब एट कर लिया ना, अब शांत हो जाओ। अब एट यानी कि टू पैसिफाई, टू रिड्यूस, किसी चीज की इंटेंसिटी को कम करना। उसके बाद आपके पास वर्ड क्या है? अबेट। अबेट का मतलब होता है excite somebody to do something evil, यानी कि किसी को कुछ बुरा काम करने के लिए उकसाना। अबे अबे चल ये करते हैं चल के, अबे चल चोरी करते हैं, अबे वो लड़की जा रही है चलो उसको छेड़ करके आते हैं। इस तरीके से अगर आप किसी को गलत काम करने के लिए उकसा रहे हैं तो आप अबेट कर रहे हैं, ये एक वर्ब है और अबेट भी एक वर्ब है। अगला वर्ड क्या है बेटा? गैफ और कैफ, दोनों को सेम बोलेंगे। गैफ यानी कि a metallic rod used for fishing. जब आप फिशिंग करने जाते हो तो आप मेटल की रॉड यूज करते हो, उसे आप क्या बोलते हो बेटा? गैफ बोलते हो। और ये वाला गैफ का क्या मतलब है? Blunder did on public forum. इस गैफ का क्या मतलब है? जब आप ब्लंडर कर लेते हो, जब आप बहुत बड़ी गलती कर देते हो किसी पब्लिक फोरम पर, किसी पब्लिक वाली जगह पर जहां काफी सारे लोग थे और वहां पर बहुत बड़ी गलती हो गई, मिस्टेक गलती, ब्लंडर बहुत बड़ी गलती, तो इसको क्या बोलेंगे बेटा? गैफ बोलेंगे, ठीक है। यहां पर आपका ये सेशन खत्म होता है। और आपको मैं इंपॉर्टेंट बात बताता हूं कि अगर आप कोई भी अड्डा 24/7 का कोई भी आप, अगर आप केस, अरे अगर आप अड्डा 24/7 का कोई भी कोर्स परचेस करना चाहते हैं तो आप ये कोड लगाइए S seven four three for the maximum discount. And last में आप सभी का बहुत बहुत धन्यवाद। और मैं चाहूंगा कि आप लोग एक काम जरूर करें, प्यारा सा काम जरूर करें, और वो प्यारा सा काम क्या है, मुझे कमेंट करके बताएं कि आपको ये सेशन कैसा लगा, क्योंकि आपके कमेंट जो होते हैं वो मुझे बहुत मोटिवेट करते हैं। और जो लोग यहाँ तक आए हैं वो अपने दोस्तों को एक बार शेयर भी कर देना। इसका मतलब है यहाँ तक अगर तुम्हें यहाँ तक आ गए हो वीडियो के एंड तक, इसका मतलब तुम्हें वीडियो पसंद आई है तो लाइक भी कर देना धीरे से, ठीक है। चलो यहीं से मैं आपको विद-, आपसे विदा लेता हूँ। कल फिर आऊंगा, आपसे मिलूंगा इसी समय पर 6 बजे। तब तक के लिए जय हिंद, आगे बढ़ते रहो, धुर्राटे काटते रहो। चलो बाय बाय।